सद्गुरु यूटीउब पर आपके एक विडियो में आपने अपने एक अनुभव के बारे में बताया है जब आपने नाकका विश पी लिया था और आपने कहा कि उस समय आपका एक हिस्सा नींद महसूस कर रहा था जबकि दूसरा हिस्सा महसूस कर रहा था कि आपके अंदर तेज चमक आ गई है तो चारस या गांजे जैसे दूसरे कुदरती नशीले पदार्थों के इस्तेमाल के बारे में आपकी क्या राय है क्यूंकि इसके परियाप्त सबूत मौजूद हैं कि गांजे के सेवन से कई मेडिकल फायदे है मेडिकल फायदे बीमार लोग के लिए है है ना जब लोग बीमार होते हैं तब हम मेडिकल फायदों की बात करते हैं ना की तब जब वे स्वस्त होते हैं है ना तो मुझे खुशी है कि आपने थोड़ी रिसर्च की है उस नाक के विश्ट वाली चीज़ पर हम रोजाना नाक का विश्ट नहीं पीते हैं कई बार हम रोजाना पारे का सेवन करते हैं मगर वो नशे के लिए नहीं है ना ही हमें नशे के लिए नाक के विश्ट की ज़रूरत होती है मेरी आँखों में देखिए यह हमेशा नशे में चूर होती है अपना सिर नीचे मत कीजिए मेरी और देखिए मैं हमेशा नशे में होता हूँ मैंने कभी कोई नशीला पदार छुआ भी नहीं मगर क्या ये सच है कि ये इंसानी सिस्टम दुनिया की सबसे जटल केमिकल फैक्टरी है हलो तो अगर आप इसे अच्छी तरीके से मैनेज करना जानते हैं तो आप जो चाहे इससे पैदा कर सकते हैं खैर एक इसराइली वेग्यानिक था आपने उसके बारे में सुना होगा कि आपने इस पहलू पर काफी रिसर्च की है वो गांजे और नियूरलोजिकल प्रणाली पर उसके असर के बारे में रिसर्च कर रहा था उसने अमेरिका में अपना शोध शुरू किया उसके लिए उसे हर साल करीब 15 किलो गांजा मिल रहा था करीब 12-13 साल तक उसे ये मिला उसने कोई नतीजा नहीं निकाला 1980 के दशक में जब अमेरिकी ड्रग एजिंसियां वे एजिंसियां जो ड्रग की तसकरी और ऐसी चीजों के खिलाफ काम कर रही थी उन्होंने सप्लाई करने वालों को नहीं बलकि बाजार को निशाना बनाने की सोची तो पुलिस गली-गली में कारवाही कर रही थी उस समय पुलिस और एजिंसियों ने कहा इस आदमी को हर साल 13 किलो गांजा मिल रहा है हर साल हमें इसकी तरफ से कोई पेपर भी नहीं मिला है इसे बंद कीजिए उन्होंने सप्लाई बंद कर दी फिर वो इसराइल चला गया और दिखाया कि उसने अब तक क्या किया है और वहां उसे उसकी मंचाही मात्रा में गांजा दिया गया लगबख साड़े चार सालों में उसने निशकर्ष निकाला उसने कहा हमारे दिमाग के अंदर गांजे के लाखों ग्राहक बिंदू है मगर क्यूँ तो उसने ये सुचना अलग-अलग वग्यानिक शेत्रों तक पहुँचाई ये पता करने के लिए कि इनसानी दिमाग में लाखों गांजे के ग्राहक बिंदू क्यूँ है सोभाविक रूप से मानव वग्यानिकों ने कहा शायद किसी समय सारी मानव जाती धूमरपान करती थी मगर ये संभव नहीं है क्योंकि दुनिया के कई हिस्सों में ये पैदा नहीं होता मगर वहां भी दिमाग वैसा ही है कई चीजे होने के बाद डुनिया भर में इस बारे में कई मज़ेदार चीजें होइ पिर नियूरोलोगिस्ट ने बताया कि दिमाग आप से शरीर के भीतर ही ऐसे केमिकल्स पैदा करने की उम्मीद करता है वो आप से धुमरपान की उमीद नहीं करता ये आप से वो पैदा करने की उमीद करता है ताकि आप हर समय अपने मूड को संतुलित रख सकें मगर जादातर इनसान निकम्मी केमिकल फैक्टरी बन गए है या वे बस एक शांदार फैक्टरी को मैनेज करने वाले घटिया CEO बन गए है तो उन्होंने बाहर से नशा लेना शुरू कर दिया है ये कोई नैतिक मुद्दा नहीं है मेरे लिए ये कोई नैतिक मुद्दा नहीं है मगर बात ये है कि इस बारे में ठोस अध्यन है जिने उन कारिकरताओं द्वारा दबाया जा रहा है जो इसे आगे बढ़ाना चाहते है ये दिखाने के लिए ठोस अध्यन है कि आपकी निरने लेनी की एक्षमता, आपके दिमाग के कुछ खास आयाम, खासकर निरने लेनी की एक्षमता काफी कम हो जाती है अगर आप 30 दिन तक गांजे का सेवन करते हैं अगर ऐसा 4 से 5 साल तक चलता है आपकी निरने लेने की ख्षमता साफ तोर पर प्रभावित होती है इस तरह के दिमाग के साथ अगर आप अदालत जाते हैं और मैं अपना जीवन आपके हाथों में सौपता हूं तो मैं नहीं चाहूंगा कि गांजा पीने वाला वकील मुझे मिले मैं नहीं चाहूंगा कि गांजा पीने वाला सर्जन मेरा उपरेशन करे अगर वो बस गली के कोने में गांजा पी रहा है और किसी को कुछ नहीं कर रहा है तो वो उसकी समस्या है मगर मैं निश्चित रूप से नहीं चाहूँगा कि मेरा सर्जन गांजे का सेवन करके मेरी सर्जरी करे हाँ या नहीं क्या आप चाहते हैं नहीं मैं ऐसे ड्राइवर चाहता हूँ क्योंकि मैं एक खास गती पर गाड़ी चलाता हूँ मैं नहीं चाहता कि नशा करने वाले दूसरे ड्राइवर मेरे साथ गाड़ी चलाएं मैं नहीं चाहता नहीं मैं अपने लिए ऐसा ड्राइवर चाहूँगा अगर कभी मैं गाड़ी में पीछे बैठूँ जो नशा करके गाड़ी चला रहा हो अगर आप चाहते हैं तो आपकी मर्जी है मगर हम ऐसा नहीं चाहते आधिकांश लोग ऐसा नहीं चाहते क्योंकि वे जानते हैं कि इसका नतीजा क्या होगा तो हम दरसल मनोरंजन की खोज में हैं हमने इसे ऐसा बना दिया है इसका मतलब दरसल ये है कि आज लगभग 70% अमेरिके आबादी दवाओं पर है बाकी दुनिया उनके पास पहुँचने ही कोशिश में है हाँ, बाकी दुनिया उनके पास पहुँचने ही कोशिश कर रही है लोग कम उम्र से ही दवाईयां लेना शुरू कर रहे है बाकी 30% निश्चत रूप से उन चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं जिनकी आप बात कर रहे हैं सिर्फ गांजा ही क्यों लें हम थोड़ी कोकेन क्यों न ले लें क्योंकि वो ज़ादा जबरदस्त होती है क्यों? अरे कोई भात नहीं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मैंने आपसे कहा ना कि मेरे लिए कोई नैतिक मुद्दा नहीं है सवाल ये है कि ये आपकी जीवन को भैतर बनाएगा या उसे दबा देगा ये आपको पूरी तरह आपका जीवन जीने देगा या आपको उसके मुकाबले एक सीमित जीवन बना देगा जैसे आप अभी हैं या हो सकते हैं आप जो कर सकते हैं उससे कम कुछ भी इस जीवन में नहीं होना चाहिए चाहे वज़े कुछ भी हो आपके नजरिये या तनाव या ड्रग या किसी भी वज़े से आप जितना हो सकते हैं उससे कम तर इंसान आपको नहीं होना चाहिए आपको जीवन अधिक्तम मुचाई पर ले जाना चाहिए क्योंकि इस जीवन में सब कुछ बस यही है कि आपके जीवन का अनुभव कितना तीवर और गहरा है बस यही महतुपूर है और अगर आधे समय आप होश में नहीं रहेंगे तो इस संभावना को आप खो देंगे आप बस यहीं बैटकर नशे में चूर हो सकते हैं वाकई सिर्फ मैं ऐसा नहीं हूँ मैं कई लोगों के साथ ऐसा करता हूँ हजारों लोग सिर्फ यहां बैटकर पर्मानंद में होते हैं मैं रोज सुबह आपको लाखों लोग दिखा सकता हूँ जो अपनी आखें बंद करते हैं तो उनकी आखों में पर्मानंद के हां सुबहते हैं क्यूंकि एक तरीका है एक तरीका है इस शरीर को सक्रिय करने का क्यूंकि इस धर्ती पर इससे जटल कैमिस्ट्री नहीं है हाँ या नहीं? क्या आप मुझे सहमत हैं? जब सब कुछ यहीं है तो इसका इस्तिमाल करना सीखना सबसे अच्छा है अगर हम अपने जीवन की शुरुवात में थोड़ा समय खुद पर लगाएं तो बहुत ही आसानी से आप वहां पहुँच सकते हैं इसकी जगा अगर हम बाहरी चीजें लेते हैं तो उसके बुरे नतीजे हम जानते हैं